हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। दोस्तों, संविधान के भाग तीन तक यानी मौलिक अधिकार हम कंप्लीट करा चुके हैं। हमारे प्लेलिस्ट में जा कर के आप लोग सारे क्लासेस देख सकते हैं। आज हम राज्य के नीति निर्देशक तत्व यानी भाग चार के बारे में चर्चा करेंगे। साथियों, अब सप्ताह के तीन दिन यानी सोमवार, मंगलवार और बुधवार हम भारत का संविधान पढ़ाएंगे और चार दिन बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार और रविवार हम भारत का इतिहास पढ़ाएंगे। क्योंकि आप लोगों के क्रमशः एग्जाम पास आ रहे हैं, चाहे वो PET का एग्ज़ाम हो या समीक्षाधिकारी आने वाला है वो एग्ज़ाम हो या कोई अन्य एग्ज़ाम जिसमें जीएस पूछा जाता है, तो आप सभी लोगों के इम्पोर्टेंस को ध्यान में रखते हुए, आप सभी लोगों के एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए हमने ये निर्णय लिया है। ठीक है साथियों, शुरू करते हैं भाग चार। साथियों, मौलिक अधिकार भाग तीन ये मैंने विधिवत बताया है, उनमें से अनुच्छेद उन्नीस मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है, वाक्य एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। तो ये प्रश्न कल एग्जाम हुआ था राजस्व लेखपाल का, तो ये प्रश्न उसमें आ गया था। और जो राज्य के निदेशक तत्व हैं अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन, ये ऐसे ही जैसे मैं जब भी कोई टॉपिक शुरू करता हूँ तो उस टॉपिक में जो मैं अनुच्छेद कहाँ से कहाँ तक है बताता हूँ, उसी तरह का कल का एक प्रश्न और था। हमारे साथियों ने एग्ज़ाम दिया तो उन्होंने मुझे सूचित किया कि सर जो आपने बताया था जिस तरह का एग्ज़ाम में एज आया है, कुछ मैंने जो कि इस समय अभी क्लासेस नहीं ले पाया हूँ, ऑफलाइन जो कुछ मित्रों को मैंने पढ़ाया था तो उनका भी काफ़ी यूज़फुल रहा है, हमारे क्लास से काफ़ी क्वेश्चन रहे हैं। तो हम चाहेंगे कि आप लोग भी मेहनत करते रहें और क्लास को कंटिन्यू देखते रहें। साथियों, अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक भाग चार में, भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक राज्य के नीति निर्देशक तत्व के बारे में बताया गया है, जिनमें अनुच्छेद छत्तीस में राज्य की परिभाषा बताई गई है।
साथियों, संविधान में बताया गया है अनुच्छेद 36 में कि राज्य की वही परिभाषा होगी जो मौलिक अधिकार के अनुच्छेद 12 में दर्शाई गई है। इसका मतलब यह है कि जो राज्य की परिभाषा की बात कही गई है वो अनुच्छेद 12 की भांति ही रहेगी, अलग कुछ नहीं रहेगा। और आप लोगों को ज्ञात होगा, जिन्होंने भी हमारा मौलिक अधिकार का पहला लेक्चर देखा होगा, उसमें मैंने साफ-साफ बताया है कि अनुच्छेद 12 में राज्य की परिभाषा क्या है। इसको देखने के लिए मौलिक अधिकार का क्लासेस आप लोग देखिए। अनुच्छेद सैंतीस, इसमें बताया गया है गैर न्यायोचित। तो साथियों, मौलिक अधिकार और डीपीएसपी, डीपीएसपी, डीपीएसपी राज्य के नीति निर्देशक तत्व को ही इंग्लिश में कहा जाता है। इसको बोलते हैं directive, directive principle of state policy, directive principle of state policy जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व कहा जाता है। तो डीपीएसपी और मौलिक अधिकार में एक बेसिक अंतर ये होता है। इस बेसिक अंतर को बताने के लिए मौलिक अधिकार के अनुच्छेद 12 से 35 के पश्चात 31 से अनुच्छेद 36 से 51 में जो ये अंतर बताया गया है, ये अंतर अनुच्छेद 37 में बताया गया है। ये अंतर क्या है? ये अंतर ये है कि मौलिक अधिकार न्याय योग्य है, न्याय योग्य है, और डीपीएसपी यानी कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व गैर न्याय योग्य है। इसका मतलब ये होता है कि जब आपका मौलिक अधिकार का हनन होता है तो अनुच्छेद 32 के तहत आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, अनुच्छेद 226 के तहत आप हाई कोर्ट जा सकते हैं। लेकिन साथियों याद रहे कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व में अगर किसी प्रकार का आपका कोई भी कार्य नहीं होता है तो आप न्यायालय नहीं जा सकते, क्योंकि, क्योंकि अनुच्छेद 37 में साफ-साफ कहा गया है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व यानी भाग 4 गैर न्याय योग्य है। उसके लिए राज्य अपने अनुसार, सुविधा के अनुसार कार्य कर सकता है, उसे बाध्य नहीं किया जा सकता है।
जैसे अगर इसमें राज्य की जो बातें हैं, राज्य अपने अनुसार काम करेगा। अपने अनुसार का मतलब भी मैं भी बताता हूँ कि अपने अनुसार का क्या मतलब है। और इसमें है कि जनता के लिए करना होगा। ये व्यक्तिगत होता है मित्र। जो मौलिक अधिकार यानी फंडामेंटल राइट है, ये व्यक्तिगत होता है और ये सामाजिक होता है। ये पूरे समाज को ध्यान में रख करके कार्य करेगा और ये व्यक्तिगत होता है। मौलिक अधिकार राजनैतिक अधिकार के रूप में ध्यान दे करके किया जाता है। राजनैतिक अधिकारों को ध्यान में रखकर किया जाता है और ये जो है राजनैतिक लोकतंत्र को भी ध्यान में रखता है। और साथियों, ये आर्थिक लोकतंत्र आर्थिक लोकतंत्र, साथियों आप लोग नोट करते चलिएगा, जितने मैं पॉइंट बता रहा हूँ ये हर एक पॉइंट अपने आप में क्वेश्चन है, कहीं से भी पूछ सकता है। ये जो अनुच्छेद में बताए गए हैं ये आर्थिक लोकतंत्र की बात करता है। जब गैर न्याय योग्य है, राज्य अपने अनुसार कार्य करेगा, यह सामाजिक है और आर्थिक लोकतंत्र की बात करता है, यह राजनीतिक लोकतंत्र की बात करता है। इसके लिए जब भी अगर स्टेट को कल्याणकारी कार्य करने हो, आर्थिक लोकतंत्र को समृद्ध बनाना हो, तो ये राज्य की जिम्मेदारी है, उनका दायित्व है कि ऐसे कार्य करें, लेकिन इसके लिए आप उन्हें बाध्य नहीं कर सकते। अब आर्थिक लोकतंत्र को समृद्ध बनाने के लिए ही चाहे वो महिला कल्याणकारी योजनाएं चलाई जा रही हों, चाहे शिक्षा प्रणाली से संबंधित योजनाएं चलाई जा रही हों, स्वास्थ्य से संबंधित योजनाएं चलाई जा रही हों, या राज्य के द्वारा कोई भी कल्याणकारी कार्य चलाए जा रहे हैं, वो आपके राज्य के नीति निदेशक तत्व अर्थात भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन के तहत ही किया जाता है और उसके पश्चात ही उनका परिणाम राजनीतिक लोकतंत्र को मजबूत करना होता है। इसमें बाध्यकारी बेशक न हो, लेकिन राज्य अगर इसे अपने दायित्व के रूप में नहीं लेगा, राज्य के नीति निदेशक तत्व को अपने दायित्व के रूप में नहीं लेगा, तो वह न तो राजनीतिक रूप में भी सफल हो पाएगा और जनता उसको स्वीकार भी नहीं करेगी। इसीलिए भीमराव अंबेडकर जी ने कहा था कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व में गैर न्यायोचित बनाया बेशक गया हो, लेकिन राज्य अगर उसे अपने दायित्वों से मुकरती है तो न तो राजनीतिक लोकतंत्र सफल होगा और न ही वही राजनीतिक रूप में सफल होंगे जो सत्ता में होंगे। तो दोस्तों, ये गैर न्यायोचित है, ये याद रखिएगा। ये सामाजिक रूप से मिलता है और आर्थिक कल्याणकारी लोकतंत्र को मजबूत बनाता है। मौलिक अधिकार न्याय योग्य है, जनता के व्यक्तिगत हित को ध्यान में रखता है, राजनीतिक लोकतंत्र को बढ़ावा देता है। तो साथियों, अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद 38। अनुच्छेद 36 और अनुच्छेद 37 में जो भी बातें हैं उसमें इतने अनुच्छेद, इतने क्वेश्चन निकल सकते हैं। बाकी अनुच्छेद 38 से जितने भी लोग पढ़ते हैं, बहुत लोग क्लासेस लेते हैं तो 38 से तो याद करते हैं, रटते हैं, लेकिन 36 और 37 को दरकिनार कर देते हैं। तो अनुच्छेद 36 में राज्य की परिभाषा बताई गई है, तो उसके लिए अनुच्छेद 12 जो पिछला क्लास में आ रहा है उसको देख लीजिएगा। और अनुच्छेद 37 गैर न्यायोचित का मतलब मैंने बता दिया। अब अनुच्छेद 38 में कहा गया है कि राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक व्यवस्था बनाएगा, जिससे नागरिक को सामाजिक एवं आर्थिक तथा राजनीतिक न्याय मिल सकेगा। दोस्तों, प्रस्तावना में, संविधान के प्रस्तावना में कहा गया है तीन प्रकार के न्याय बताया गया है। तीन प्रकार के न्याय, तीन प्रकार के न्याय बताए गए हैं। सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनीतिक न्याय। तो ये कैसे, जो ये कहा गया है प्रस्तावना में कि हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व समाजवादी पंथ निरपेक्षतात्मक राज्य बनाने के लिए सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय करेंगे। तो ये जो न्याय होगा तो न्याय कैसे होगा? राजनीतिक न्याय तो मौलिक अधिकार से आप ले लोगे। आप कह सकते हो कि हम अनुच्छेद उन्नीस के तहत संघ भी बनाएंगे, हम अपनी बातें भी रखेंगे, हम हिंदुस्तान में कहीं भी जाएंगे, लेकिन आपको सामाजिक न्याय कैसे मिलेगा? कैसे आप आर्थिक समृद्धि को बढ़ाएंगे?
सरकार कैसे लोक कल्याणकारी कार्य करेगी, तो ये सब बातें अनुच्छेद 38 में हैं। तो सामाजिक और आर्थिक राजनीतिक न्याय की बात करता है। तो जो सामाजिक और आर्थिक न्याय की बात है ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व में शामिल हैं और राजनीतिक न्याय आपके फंडामेंटल राइट में शामिल हैं। दोस्तों अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद उनतालीस। नीति निर्देशक तत्व के अनुच्छेद उनतालीस में जितने भी प्रावधान बताए गए हैं उसमें एक व्यक्ति या एक नागरिक के जीवन में लागू होता है। जैसे पुरुष और महिलाएं जब साथ में काम करती हैं तो आज भी कई ऐसे समाज में महिलाओं को वेतन कम दिया जाता है और पुरुष को ज़्यादा दिया जाता है। तो अनुच्छेद उनतालीस में कहा गया है कि पुरुष और महिला को समान कार्य के लिए समान वेतन दिया जाए। अनुच्छेद उनतालीस में ही कहा गया है कि एक व्यक्ति को या एक नागरिक को न्याय देने के लिए अगर उसे विधिक सहायता प्राप्त करने की क्षमता नहीं है तो सरकार उसे निःशुल्क विधिक सहायता प्राप्त करवाए। संसाधन का जो वितरण है उसे भी समान रूप से होना चाहिए। जैसे 1950 का जो भू आंदोलन चला था, विनोबा भावे जी ने भू आंदोलन चलाया था, तो समान संसाधन के वितरण की ही बात थी। सभी नागरिकों को समान हक है कि वो संसाधन पे अधिकार भी करें, उनको न्याय भी व्यवस्था मिले, उनको वेतन समान रूप से दिया जाए। तो ये सारी चीज़ें अनुच्छेद उनतालीस के का में है, खा में है, गा में है, घा में है। का में कहा गया है कि समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता, कि जब न्याय व्यवस्था या न्यायपालिका अगर न्याय दे तो ये ना देखे कि कौन व्यक्ति अमीर है और कौन व्यक्ति गरीब है, इसका भेद किए बगैर न्याय सबको समान मिलना चाहिए।
न्याय सबको समान मिलना चाहिए, समान रूप से। मान लीजिए कि अगर एक्स व्यक्ति है और एक्स व्यक्ति ने कोई अपराध कर दिया है, अब इसने चाहे जाने में किया चाहे अनजाने में किया, अब जो कि अपराध किया है तो इसे दंड का प्रावधान हो सकता है, ये न्यायालय इसको जाना पड़ेगा। अब माननीय न्यायालय के समक्ष जब ये प्रस्तुत होता है तो ना तो इसको इतना इल्म है, इतना काबिल ये नहीं है कि अपने वकालत स्वयं कर सके। साथियों, हमारे भारत के संविधान में या अपने हमारे भारत में हर नागरिक को अपनी वकालत करने का अधिकार प्राप्त होता है, चाहे उसने एल एल बी कर रखा हो या ना कर रखा हो, ये फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर प्रोफेशनल के रूप में दूसरे के लिए न्याय के लिए आपको लड़ाई करना है तो आपके पास में एक एल एल बी डिग्री होनी चाहिए। तो इतना काबिल ये नहीं है कि स्वयं कर सके। दूसरा, इसके पास इतना पैसा भी नहीं है कि ये अपने मनपसंद वकील रख सके, मनपसंद विधिक सलाहकार रख सके। तो सरकार इसको एक निःशुल्क विधिक सलाहकार देती है, सलाहकार देती है। तो ये अनुच्छेद उनतालीस के का में बताया गया है। अनुच्छेद खा में कहा गया है कि सार्वजनिक धन का स्वामित्व तथा नियंत्रण इस प्रकार करना ताकि सार्वजनिक हित का सर्वोत्तम साधन हो सके। साथियों, विश्व में सतत विकास की अवधारणा चल रही है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात की जा रही है। तो जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात की जा रही है वो इसी बेस पे किया जा रहा है कि वर्तमान की पीढ़ी, वर्तमान की पीढ़ी का कोई भी संसाधन नुकसान किए बगैर अपना कार्य करना और आने वाली पीढ़ी के लिए संसाधनों को बचा के रखना। तो साथियों, अनुच्छेद उनतालीस के खा में जो सतत विकास की अवधारणा है उसे देखा जा सकता है, उसे समझा जा सकता है।
अनुच्छेद गा में उनतालीस के गा में है कि धन का समान वितरण, धन का समान वितरण। तो धन का समान वितरण कैसे होगा? जब राज्य हस्तक्षेप करेगा। अब निजी रूप में अगर यक्स ने धन ज़्यादा कमा लिया है और वाई बैठा हुआ है तो वाई कहे नहीं हमारा अधिकार है कि हमें धन का समान वितरण हो, तो जो यक्स ने कमाया है सौ रुपया और हम सो रहे थे तो सोने के पश्चात अब हमको इसमें से पचास रुपया चाहिए, तो ये कह देगा। अब क्या कहेगा आप लोग भी समझ सकते हैं, अब हम नहीं बोलेंगे। लेकिन अगर सौ रुपया यक्स ने कमाया है तो वाई सो रहा है तो वाई को मिलेगा जीरो, क्योंकि क्योंकि एक्स भी प्राइवेट व्यक्ति है, निजी व्यक्ति है, और वाई भी निजी व्यक्ति है। और दूसरी बात, अनुच्छेद उनतालीस के गा में कहा गया है कि धन का समान वितरण, तो ये न्याय योग्य नहीं है, इसके लिए न्यायालय नहीं जा सकते। अगर न्यायालय जाओगे तो न्यायालय कहेगा आप क्या कर रहे थे, तो कहेंगे हम सो रहे थे। तो क्या आप सो रहे थे और ये पढ़ ये पढ़ रहे थे या कुछ और कार्य कर रहे थे, तो सौ रुपया कमाए, तो ये तुम्हारे लिए किए थे, तो इनको नहीं दिया जाएगा। लेकिन राज्य का क्या है कि इनसे इनको मिलेगा टैक्स दस रुपया। अगर दस रुपया इन्होंने टैक्स दिया है, कर दिया है, तो इसमें से जो तीन रुपया की सामाजिक योजनाएं चलाई जाएंगी उसका लाभ जो मिलेगा वो इनको मिल सकता है। लेकिन जो नब्बे रुपया इनका बचेगा उस नब्बे रुपये पे केवल अब यक्स का ही अधिकार होगा। तो ये अनुच्छेद उनतालीस का गा जो बताया गया धन का समान वितरण, इस धन के समान वितरण के लिए 1950 में विनोबा भावे जी इन्होंने भू आंदोलन चलाया था। क्या चलाया था? भू आंदोलन। जो भू आंदोलन चलाया था तो इन्होंने लोगों से, जमींदारों से और अन्य लोगों से, विनोबा भावे जी ने अपने देश के अमीरों से, जमींदारों से और अन्य बड़े तबके के किसानों से कहा था कि आपके पास अगर अधिशेष भूमि है, ज़्यादा भूमि है, तो आप कुछ भूमि देश को दान कीजिए, जिससे गरीब लोगों को भी कुछ खेती प्रोवाइड कराया जाए, उनके भी आजीविका को ध्यान में रखा जाए। तो ये बहुत सफल आंदोलन था। कहा जाता है कि कुछ ही समय में कई लाख हेक्टेयर ज़मीन जो है विनोबा भावे जी के समक्ष कर दिया गया था, जो राज्य के कई गरीब तबके को बांटा गया था, जिसे आज के रूप में आप लोग ग्राम समाज, पट्टा या अन्य प्रकार की जो है भूमि को जानते हैं, वो इसी के तहत था।
उनतालीस के घा में कहा गया है समान कार्य के लिए समान वेतन। जैसे महिला हैं या पुरुष हैं, अगर दोनों लोगों को समान कार्य है, घ में कहा गया है समान कार्य के लिए के लिए समान वेतन। अब इसमें पुरुष है या महिला है या कोई अन्य है। मान लीजिए आप भी एसडीएम हैं और एक महिला भी एसडीएम है, तो इसमें यह नहीं होना चाहिए कि ये पुरुष महोदय हैं, ये बहुत योग्य होते हैं, इनके दाढ़ी मूछ होता है तो इनको वेतन दे दिया जाए पचास हज़ार, और ये महिला हैं, इनकी दाढ़ी मूछ नहीं होता है, ये ज़्यादा आकर्षक लगती हैं तो इनको दे दिया जाए साठ हज़ार या इनको दे दिया जाए चालीस हज़ार, क्योंकि ये शारीरिक रूप से कमज़ोर होती हैं, तो ये मान्य नहीं होगा। मान्य होगा कि अगर तनख्वाह दोनों का वेतन चालीस, एक का चालीस है तो सरकार चालीस ही दोनों को देगी। लेकिन साथियों ये ध्यान रहे कि ये जितने भी प्रकार की बातें हैं ये राज्य के लिए लागू होती हैं, प्राइवेट संस्थाओं को उनके खुद की जिम्मेदारी पे छोड़ दिया जाता है, उसके लिए बाध्यकारी नहीं होता है। और आपके लिए भी ध्यान में रखने की ज़रूरत है कि राज्य में गैर न्यायोचित है, ये बातें बताई गई हैं, लेकिन ये भी न्यायालय के लिए नहीं है, आप न्यायालय नहीं जा सकते हैं। दोस्तों ये क्लास मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को पसंद आ रहा होगा। तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।